हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आप सभी के बीच में एक नया टॉपिक सनई की खेती के बारे में कुछ जानकारी लाया हूँ। अगर आपको हमारी जानकारी अच्छी लगे तो कृपया चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और साथ में बेल आइकन घंटी भी दबाइए। तो सनई की बारे में बात करते हैं तो इसका बॉटनिकल नेम जो होता है क्रोटोलेरिया जंसिया होता है और फैमिली जो होता है यह लेग्यूमिनेसी का होता है और इसका उत्पत्ति स्थान जहाँ पे पहली बार इसकी खेती हुई थी वह ब्राज़ील है और इसका क्रोमोसोम नंबर जो होता है टू एन इक्वल टू बीस होता है। और सनई की बात करते हैं तो इसका प्रयोग जो होता है हम हरी खाद के रूप में रेशे प्राप्त करने के लिए तथा बीज उत्पादन के लिए करते हैं। अब बात करते हैं सनई के लिए कैसी जलवायु चाहिए तो जलवायु जो होता है इसके लिए उष्ण जलवायु की फसल है यह जैसा कि माना जाता है और इसके साथ साथ उष्ण तथा उपोष्ण जल दोनों में लगाया जाता है। अब बात करते हैं उत्तरी भारत में जो होता है खरीफ में खेती होती है तथा दक्षिणी भारत में इसकी खेती रबी तथा खरीफ दोनों क्षेत्र में लगाया जाता है। अब यह आर्द्र जलवायु तथा अधिक तापमान इसके लिए उपयुक्त होता है और इसके बाद जो है कि सूखे के प्रति यह सहनशील होता है, मतलब सूखा पड़ने पर इसके ऊपर काफ़ी हद तक कोई प्रभाव नहीं पड़ता या कंट्रोल कर ले जाता है। अब बात करते हैं मृदा इसके लिए कैसी चाहिए होती है। सभी प्रकार की मृदा में यह लगाई जा सकती है, लेकिन अगर मृदा हल्की दोमट हो तो यह सबसे उपयुक्त होता है। अब इसकी किस्मों की बात करते हैं तो किस्में इसकी हैं के बारह है, एम पैंतीस, एम अस्सी, एम नब्बे, आर सड़सठ, चौंतीस और संकर बी ई तथा डी नाइन और एस टी पचपन है। इसके साथ साथ अगर हम इसके बीज दर की बात करते हैं तो हरी खाद के लिए हमें इसका प्रयोग करना है तो 90 से 100 केजी प्रति हेक्टेयर तथा रेशे के लिए करना है तो 60 से 75 केजी प्रति हेक्टेयर और बीज उत्पादन के लिए करना है तो 40 से 45 केजी प्रति हेक्टेयर। अब हेक्टेयर का एक पैमाना होता है कि एक हेक्टेयर इक्वल टू दस हज़ार वर्ग मीटर के बराबर होता है, तो उसके आधार पर यह बीज दिया जाता है। अब बात करते हैं बुआई की विधि कौन-कौन सी होती है। तो बुआई की विधि जो होता है दो होते हैं, एक छिटकवा विधि होती है जिसे हम कहते हैं हाथों द्वारा छींट देते हैं, और दूसरा आता है कि कतार में बुआई होती है लाइन से। तो रेशे के लिए अगर जो हम पौधरोपण कर रहे हैं तो 50 से 60 इंटू 20 से 25 सेंटीमीटर का अंतर रखते हैं।
और अगर जो हम हरी खाद के लिए कर रहे हैं तो तीस से पैंतीस इंटू बीस से पच्चीस सेंटीमीटर का अंतरण रखते हैं। अब बात करते हैं इसकी कटाई की तो हरी खाद की फ़सल जो होती है, पलटाई बुआई जो होती है, दो माह पंद्रह दिन बाद अथवा पुष्पन अवस्था में रेशे के लिए फ़सल की कटाई फूल आने के बाद करते हैं। अब बात करते हैं इसके अगर जो देखा जाए कि बीज उत्पादन के लिए कटाई क्या होता है तो फलियाँ जो होता है पूर्णतः पकने पर करते हैं। अब इसमें रोग की बात करते हैं तो रोग कौन से लगते हैं? रोग में आता है रस्ट लगता है, उकठा लगता है, जीवाणु लग, पत्ती धब्बा लगता है, मोज़ेक रोग लगता है। और कीट जो होता है इसमें दो प्रकार के लगते हैं, सनई मोथ तथा तना छेदक लगते हैं। अब बात करते हैं अगर सनई की उपज की देखते हैं तो सनई की उपज में रेशे में जो होता है दस से बारह कुंटल प्रति हेक्टेयर तथा बीज की जो होता है दस से पंद्रह कुंटल प्रति हेक्टेयर। और हरी खाद की बात करते हैं तो दो सौ से तीन सौ कुंटल प्रति हेक्टेयर। तो किसान भाइयों, ये सनई के बारे में एक छोटी सी जानकारी थी। अगर आपको हमारी ये जानकारी अच्छी लगे तो कृपया हमारे चैनल को लाइक एवं सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और साथ में बेल आइकन घंटी भी दबाना मत भूलिए। धन्यवाद।